इस संस्कृति में हमने नदियों को पानी के भंडार की तरह नहीं देखा है हमने उन्हें जीवन देने वाली देवियों के रूप में देखा है क्योंकि जिसे हम पानी कहते हैं, जिसे हम हवा कहते हैं, जिसे हम भोजन कहते हैं, जिसे हम धर्ती कहते हैं, जिस पर हम चलते हैं ये सब वस्तुएं नहीं हैं, ये जीवन का निर्मान करने वाली सामग्री है इस संस्कृती में हमने कभी कहीं और मौजूद अंजान भगवानों की पूजा नहीं की, भारत में कभी कोई उपर बैठा एक सबसे बड़ा भगवान नहीं रहा सारे देवता, जिनके हम पूजा करते हैं, वो ऐसे लोग हैं, जो कभी न कभी इस धर्ती पर चल फिर चुके हैं चाहे अब शिव या राम या कृष्णा या जिसे भी लें, वो सभी इस धर्ती पर चले हैं उन्होंने भी सभी कष्ट और परिशानिया सही हैं जो हर इनसान सहता है और उससे भी कहीं ज्यादा जिसे आप माभारत के रूप में जानते हैं, वो शुरू से आखिर तक जबरदस्त उथल पुथल थी हर तरह की चीजें हुई और अंत में एक भयानक और विनाशकार युद्ध हुआ लेकिन फिर भी, एक इनसान इस सबसे अचूता रहा, हर चीज में सक्री रूप से शामिल, लेकिन अचूता तो इस गुण के कारण हम उनकी पूजा करते हैं, उनकी काम्याबी के कारण नहीं, किसी चमतकारी शक्ती के कारण नहीं उन सब ने सामान्य तोर पर अपनी मा की कोक से जन्म लिया था, कोई भी आकाश से नहीं उतरा और वो हमारी तरह इस धरती पर चले फिरे, वे हर उस चीज से गुजरे जिससे हम सब गुजरते हैं, और उससे भी कहीं ज्यादा लेकिन फिर भी हम उनकी पूजा करते हैं, क्योंकि वो अचूते रहे कई तरह से एक नदी इसी बात को दर्शाती है, कि इससे फर्क नहीं पड़ता कि किस तरह के लोग उसे चूते हैं बहते रहने के अपनी प्रकृती की वज़े से ये शुद्ध रहती है और हमेशा बरकरार रहती है तो हमने नदीयों को कभी पानी के भंडार की तरह नहीं देखा, या एक भौगोलिक घटना की तरह नहीं देखा हमने हमेशा उन्हें अपने जीवन के लिए जीवन दाई मूल तत्तु के रूप में देखा है क्योंकि हमारे शरीर का 72 प्रतिशत से ज्यादा हिस्सा पानी है इस ग्रह का ही 70 प्रतिशत से ज्यादा हिस्सा पानी है तो इस संदर्ब में मानव जीवन के उठान या रूपांतरन के बुनियादी विज्ञान को भूत शुद्धी कहते हैं यानि पाँचो तत्वों की शुद्धी. ये एक चमतकारी प्रक्रिया है, क्योंकि ये सारा ब्रहमान, सारी सृष्टी, हर जगे, जीवन के अलग-अलग रूप, ये सब कुछ सिर्फ पाँच तत्वों से बना है. पाँच करोड से नहीं, सिर्फ पाँच से. और कितने जादूई तरीके से ये पाँच तत्व, करोणों तरीकों से एक दूसरे से मिले हैं, और हर रूप दूसरे के तुलना में पूरी तरह से अनोखा है, और वो सभी सिर्फ पाँच तत्वों से ही बने हैं. तो अगर कोई अपनी भौतिक प्रकृती से उपर उठना चाता है, तो ऐसा करने के लिए, सबसे बुन्यादी और सबसे कारगर तरीका है, कि वो भूत शुद्धी की प्रकृत से गुजरें. पूरा योग विज्ञान इस भूत शुद्धी की प्रकृती से ही निकला है, यानि अपने पाँच तत्वों के साथ काम करना. अगर आप अपने तत्वों को नियंद्रण में ले लेते हैं, तो हर चीज आपके दाइरे में होती है, हर चीज आपके काबू में होती है. जो इनसान पाँचों तत्वों पर महारत हासल कर लेता है, उसे ब्रह्मान का स्वामी माना जाता है. जल सबसे एहम है, क्योंकि 72 प्रतिशद जल है. अगर हमें शरीर में जल को शुद्ध और अच्छा रखते हैं, तो सेहत और खुशाली का ख्याल अपने आप हो जाता है.